हाई फ्रेंट्स नवेरा सवी में आपका एक बार पिर्शे स्वागत है और आज जन्माश्ट में पे श्री कर्शन जी के लिए परसाद बना के तयार करेंगे और एकदम इजी तरीकेशे आप बना के तयार करेंगे और एकदम सुध परसाद बना के तयार करेंगे इसे बोलते चलो बनाना शुरू करते हैं मैं गेस पेन चड़ाके और पेन के अंदर गी डाल लेती हूं और आठा पंजीरी बना के तयार करेंगे दनिया पंजीरी और आठा पंजीरी दो परकार की बनते हैं छिरी कर्संजी के जनम उस्टो पे और तो गी गरम हो गया मिसक के अंदर आठा डाल ूगी और आठे को अची तरह से पका लूँगी है कि के आठा डाल दी हूच अची तरह से शेक लूँगी में श्री करसंजी का उपवास करते हैं तो ये पंजीरी खाके ही उपवास को तोड़ते हैं जैसे श्री करसंजी का जनम होता है 12 बजे बाद में रात को उस समय ये पंजीरी बाटी जाती है और फिर सब लोग इस पंजीरी को खाके और फिर उपवास तोड़ते हैं पहली बग पणजीरी बाटी जाती है और फिर बगत इस पंजीरी को खाके और फिर अपना पुआस तोड़ते हैं कि आटा का कदर चैंच होने लग गया तो समझे आटा पकने लग गया है कि आठी को हैज पल Tiger को पकाना है पंजीरी बनाने के लिए तो देखें आप को में चैंच हो गया और आटा पक कर तयार हो अमेश एक पलेट के अंडर निकाल लेती हूं और फिर शिपाळा लेती हुँ स्पाइन के अंदर पिद से में घी डाल देती हं और गी को गरम होते ही मैं इसके अंदर ड्राइफ रूट डाल देते हूं पंजीरी के अंदर डालने के लिए ड्रियस वचा रोस्ट करेंगे पहले वादाम Вас फटी प्राजुत कई सोचते हैं स्ट्वर्शन जी जनना मुन्स्थ्र पर क्या परत्त के वीले नहीं जए चलिए सबस्क्राइक तो आथ पंजीरी टलाक पंजीर भना लुग स्पश्छुटी जाहरा है संबी को अच्छे तरह से रोस्ट करके भूड़ें प्लेट प्लेटश करें यह दो प्लेट के अंदल निकाल के और फिर इसे ठंडा करके और फिर मैं इसे कट कर लूँगी छोड़ी टुकुडियों में शिरी करसंजी को मोरपंग बहुत पसंद है शिरी करसंजी अपने शिर पे लगाये रखते हैं मोरपंग को सभी को में कट कर लूँगी बादिक साइज में शिरी करसंजी की परसाद की पंजीरी बना के तयार करेंगे एकदम इजी तरीकी से एकदम टेस्टी और एकदम लाजबा बना के तयार करेंगे आप अपने ही गर्मे बनाके और पंजिरी का भोग लगाई है शिरी कर्शन जी के एकदम सुध बनाके सबी को मैं जट पट कट कर लूँगी और फिर पंजिरी बनाके तैयार कर लूँगी मैं आपके पास पाउडर चीनियों हो तो पाउडर चीनि डाल दीजे ना हो तो पाउडर चीनि मिक्सी जार में डाल के मोटी चीनि को और पीच के तैयार कर लीजे मेरे पास पाउडर चीनि नई थी इसलिए में एक मिक्सी के जार ले लेती हूं और मिक्सी के जार के अंदर में च बंद के देती हूं और चीनी का पाउडर बना के मैं तयार कर लेती हूं तो लीजे मैं चीनी का पाउडर बना के तयार कर लिए हूं अब में एक प्लेट के अंदर जो मैं आटा सेकी थी वह आटा डाल रखी हूं तो इसके अंदर आटे के अंदर में चीनी डाल देती हूं अब मैं कुछ ड्राइफ्रूर डाल देती हूं जो मैं रोश्ट करी थी वह और अच्छी तर से मिक्स कर देती हूं आप इसी तरीके से आप शिरी कर्शन जी का प्रिये परसाथ तैयार कर सकते हो अच्छी तर से मिक्स हो गया अब में इसके अनदर एड़ करूँगी जो नार्य कख पाउड राता है वो एड़ देती हूं इसे बहुत अच्छा टेस्ट आता इसके अंदर पंजिरी के अंदर अब में सके यंदर बचे भे ड्राइफी रूटब दाल देती हूं अभी चीजों से भज़ यह अछा टेस्ट आया गोर के अंदर है अब भी के अंदर तुल्षी के पत यह करांगी तुल्षी के पते से बिल्कुल सुद्धे बिलकूल आ परसाद बोग के लिए मैं इसे गानिश करूँगी तुलसी के पत्ते से और गुलाब की पंक्रियों से फूल तो बैसे ही शिरीकरसन जी को बहुत पसंद है तो देखिए शिरीकरसन जी की जनम दिन के लिए पंजीरी बनके तयार हो गई जनमाश्टिमी का प्रिय परसाद बनके तयार हो गया एक बार आप भी जरूर बनाईए और शिरीकरसन जी के भोग चडाईए आठा पंजीरी बनाके और इजी तरीकेश आप बनाके तयार कर सकते हो देखें कितने प्यारी और कितने अच्छी पंजीरी बनके तयार हुई है नवेर सोई के अंदर आपको आठा पंजीरी की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और वेल आइकन को जरूर दबाईए क्योंकि मेरी अगली नोटिकिशन आपको मिलते रहें जे हिन जे वारत जे मातादी फिर से मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ में धन्यवाद